हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज हम जानेंगे fungal infection के बारे में, जो कि अक्सर लोगों को हो जाता है, जो कि एक एलर्जी होती है। fungal infection ये कहीं भी हो जाता है, हाथ पर, पैर पर, सिर पर, गर्दन पर, या पुरुषों के प्राइवेट पार्ट पे भी हो जाता है। ये कितनी तरह का होता है और इसका क्या ट्रीटमेंट है, कौन कौन सी मेडिसिन इसमें दी जाती है, सारी जानकारी हम आपको देंगे। तो दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों fungal infection ये काफ़ी तरह का होता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं लिखा fungal infection, जिसे हम दांत खाज खुजली के नाम से जानते हैं, और ये जो है काफ़ी टाइप्स का होता है, जैसे कि रिंग वॉर्म। रिंग वॉर्म मतलब गोल गोल चकत्ते पड़ना, लोगों के गोल गोल चकत्ते पड़ते हैं, तो ये भी जो है एक fungal infection होता है। या फिर टिनिया वर्सिकुलर, टिनिया वर्सिकुलर मतलब वाइट स्पॉट्स पड़ते हैं बॉडी के ऊपर, इस तरह का सफ़ेद सफ़ेद धब्बे पड़ने लगते हैं, ये भी एक fungal infection होता है, टिनिया वर्सिकुलर बोलते हैं इसे, तो ये भी एक fungal infection होता है। या फिर एथलेटिक्स फूड, एथलेटिक्स फूड मतलब पैर में इस तरह से पैरों की उंगलियों के बीच में एलर्जी होने लगती है, जिसे हम साधारण भाषा में जो है खरवे बोलते हैं, तो ये भी एक fungal infection होता है। या फिर toe nail fungus, toe nail fungus मतलब नाखूनों में फंगस लग जाता है, एलर्जी हो जाती है, जैसे आप ये इमेज में देख सकते हैं, नाखून इस तरह से जो है एलर्जी हो जाती है। या फिर टेनिया कैपिटस, टीनिया कैपिटस आप देख सकते हैं, ये क्या होता है कि सर के पीछे इस तरह से पपड़ी जमने लगती है, जिसे हम टीनिया बोलते हैं कैपिटस। तो ये इस तरह के मतलब इतनी टाइप्स के जो होते हैं fungal infection होते हैं। तो दोस्तों इस सभी तरह के इन्फेक्शनों में जो मेडिसिन चलाई जाती है, यूज़ की जाती है, वो ये है, जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें एक क्रीम दी जाती है जो कि क्लोसिप के नाम से आती है, सिप्ला कंपनी से बनाती है क्लोसिप। इसके अंदर होता है क्लोट्रिमाजोल, आप देख सकते हैं क्लोट्रिमाजोल इसके अंदर होता है, और इसको जो है लगाया जाता है एट नाइट, रात को सोने से पहले इसको लगाया जाता है। और साथ में ओरल मेडिसिन भी दी जाती है, जो कि मेट्रोनिडाजोल टेबलेट आती है, आप देख सकते हैं ये जो है सुबह शाम एक एक टेबलेट दी जाती है एडल्ट को, जवान इंसान को। और साथ में एक फ्लूकोनाजोल टेबलेट आती है, जो कि फ्लूकोनाजोल के नाम से ही मार्केट में मिल जाती है, एक सौ पचास एम जी में आती है। ये हफ्ते में एक बार दी जाती है रात को सोने से पहले। और इस फंगल में, फंगस में कभी-कभी एलर्जी भी होने लगती है fungal infection में, तो उस एलर्जी को फ़ौरन कंट्रोल करने के लिए एड्रेक्स टेन एम जी में टेबलेट आती है, एड्रेक्स टेन एम जी में आप देख सकते हैं इसके अंदर हाइड्रोडोक्साइन हाइड्रोक्लोराइड होता है। तो ये जब भी जो है ज़रूरत पड़ते है, एलर्जी ज़्यादा होने लगती है, तब इसको दिया जाता है। तो दोस्तों सात दिन तक ये मेडिसिन दी जाती है, तो फंगल से fungal infection से जो है आराम मिल जाता है। तो दोस्तों आपको हमारी दी गई जानकारी कैसे लगी, अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और आप खुद से किसी भी दवाई को लेने का प्रयास ना करें, ये वीडियो सिर्फ आपको जो है जानकारी देने के लिए बनाई गई है।